सोच सब की अलग-अलग होती है, खाना बनाने का तरीका भी अलग-अलग होता है, लेकिन कुछ कॉम्बिनेशन खाने के ऐसे हैं, जो पूरे वर्ड में आपको मल जाएंगे, अगर ये वाला कॉम्बिनेशन मल जाएंगे, तो हम साही पनीर और रेस्टरॉन का महंगे से महंग चार आम लिये हैं, ये चार हैं, और इनको नमें छोटे-छोटे टुकडों में कट कर लूँगी, वैसे तो बहुत से ना घरों की ये रेसिपी अलग-अलग होगी, लेकिन मैं बहुत ही सिंपल तरीके से बना रही हूँ, आपको पसंद आए तो लाइक करकी चैनल को सस्क्र कर लीजेगा, मैं इस तरी की कुकिंग वीडियो ही डालती हूँ अपने इस चैनल पर, तो मैंने इसमें चीनी आट की, थोड़ा सा लमक आट किया है, वंच-बिंच के करी, और केसर वाला पानी आट किया है, और साथ में काजू आट किया है, आप इसमें इलाइची भी आट कर सकते हैं, जिंचर पाउडर भी आट कर सकते हैं, और इसे निकाल लीजिए, इसमें थोड़ा सा बच्चा हुआ केसर वाला पानी आट कर देंगे, और पिस्ते से सजा देंगे, और इसके साथ खाया पूरी, वह, आप सच मानी, अगर आपने ट्राइ नहीं किया है, तो एक